Diwali और धनतेरस धन का त्यौहार है। इस त्यौहार पर माता लक्ष्मी, भगवान गणेश, भगवान कुबेर और धन्वंतरि की पूजा अर्चना की जाती है। अगर आप सुख समृद्धि घर में चाहते हैं तो धनतेरस के दिन शुभ मुहूर्त में पूजा करें। शुभ मुहूर्त में पूजा करने से माता लक्ष्मी, गणेश, कुबेर भगवान की कृपा आप पर बरसेगी। पंडित अनिल कुमार पांडे बताते हैं कि इस बार धनतेरस 10 नवंबर को मनाई जा रही है। निर्णय सिंधु ग्रंथ के अनुसार इसकी पूजा प्रदोष काल में की जाती है। इसके अलावा मेष लग्न में भी पूजा करने का महत्व है। यह पूजा तब होती है जब सूर्य तुला राशि में हो। 10 नवंबर को सूर्य तुला राशि में है। मेष लग्न विजय भुवन विजय पंचांग के अनुसार पाँच बजकर चौवन मिनट से सात बज के बावन मिनट तक है। प्रदोष काल चार बज के पैंतालीस मिनट से छः बज के पंद्रह मिनट तक है। इस प्रकार यह पूजा धनतेरस की चार बज के पैंतालीस मिनट से सात बज के बावन मिनट के बीच में की जा सकती है।
इस वर्ष धनतेरस 10 नवंबर को मनाया जा रहा है। निर्णय सिंधु ग्रंथ के अनुसार इसकी पूजा प्रदोष काल में की जाती है। इसके अलावा मेष लग्न में भी पूजा करने का महत्व है। ये पूजा कब होती है? जब सूर्य तुला राशि में हो। तो 10 नवंबर को सूर्य तुला राशि में है। मेष का, मेष लग्न भुवन विजय पंचांग के अनुसार पांच बज के चौवन मिनट से सात बज के बावन मिनट तक है और प्रदोष काल चार बज के पैंतालीस मिनट से छह बज के पंद्रह मिनट तक है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि धनतेरस की पूजा चार बज के पैंतालीस मिनट से सात बज के बावन मिनट के बीच में की जा सकती है। इसमें सबसे अच्छा मुहूर्त पांच बज के चौवन मिनट से छह बज के पंद्रह मिनट तक का होगा।
इस दिन कैसे पूजा की जाती?
इस दिन बारह दीपक रखे जाते हैं। उन दीपकों को रखने का एक विशिष्ट आकार है और उस दिन इन दीपकों को जलाया जाता है और माँ लक्ष्मी, गणेश, कुबेर तथा धन्वंतरी जी की पूजा की जाती है। पूजा में फूल, माला, आटे का हलवा, गुड़, धनिया के बीज आदि का इस्तेमाल किया जाता है।